हे गाइस, स्वागत है आप सभी को आज का रेसिपी वीडियो में। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इडली लिया है, चार इडली है। और आप लोग को सोच रहे हैं इडली क्यों दिखा रहे हैं, तो हाँ गाइस इडली दिखा रहे हैं इसीलिए कि इसका ही रेसिपी बनाएंगे। आप लोग इडली तो बहुत खाए होंगे, लेकिन इस तरह का जो रेसिपी है आप लोग नहीं खाए होंगे। तो नहीं खाए हैं तो फटाफट चलिए हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। आप लोग वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। और देखिए मैं इडली को इस ग्रेटर से ग्रेट कर रही हूँ, आप लोग देख सकते हैं। आप चाहे तो इसको हाथ से तोड़ के भी ले सकते हैं। और ग्रेट करने से इसका स्वाद जो है, टेस्ट जो है बहुत अच्छा आता है। तो देखिए मैंने इस तरह इस ग्रेटर से ग्रेट कर रही हूँ और सारे इडली को हम लोग को ग्रेट कर लेना है इस तरह। तो आप लोग वीडियो को पूरा वॉच कीजिए, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, बहुत ही शानदार वाला रेसिपी है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इडली को अच्छा से ग्रेट कर लिया है। सारे इडली को आप लोग देख सकते हैं कितना एकदम छोटा छोटा दाना जैसा हो गया है। तो चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं कढ़ाई गर्म होने के लिए रखा है, तेल डाल के इसे गर्म कर लिया है और मूंगफली डाल दिया है करीब दो बड़े चम्मच, आप लोग देख सकते हैं। और मूंगफली को इसी तरह चलाते हुए इसको अच्छा से हम लोग को भून लेना है और इसको निकाल देना है। तो अब है बारी हम लोग का, यहाँ पे डालेंगे chana dal। आप चाहे तो इसमें उड़द दाल भी डाल सकते हैं, मैं chana dal ले रही हूँ। chana dal डालने से बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट जो होता है वो बहुत ही अच्छा सा देता है, फ्लेवर देता है। तो बस उसके बाद मैं जीरा थोड़ा सा डाल दिया है, करीब हाफ चम्मच। उसके डाल कर इसको अच्छा से मिक्स कर दिया है। उसके बाद मैंने गाजर डाल दिया है, गाजर को भी छोटा छोटा मैं काटा है। उसके बाद उसको थोड़े से भून कर फिर प्याज और harimirch मैंने डाल दिया है और इसे भी हम लोग को थोड़ी देर भून लेना है। और आप लोग सुन सकते हैं मेरा आवाज़ कैसा लग रहा है। हाँ तो मेरे को सर्दी हुआ है थोड़ा, इसीलिए मोटा मोटा आवाज़ आ रहा है। तो देखिए इसे हम लोग भून कर डालेंगे kurry leaves। kurry leaves डाल के इसे भी मिक्स कर देंगे और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद अच्छा से मिक्स करेंगे और इसे हम लोग को दो मिनट के लिए लो फ्लेम में पकाना है। तो देख सकते हैं हम लोग का गाजर प्याज सारे भुन गया है, गाजर भी हम लोग का पक गया है। अब हम इसमें बीच में इस तरह थोड़ा सा गैप रख के इसमें हम लोग को डालना है सरसों का दाना। तो सरसों का दाना मैं पहले भी डाल सकती थी, लेकिन मैंने पहले नहीं डाला, अभी डाल रही हूँ। तो इस सरसों का हम लोग को थोड़ी देर भूनना है, मतलब चटक आना देना है। तो बस इस तरह हम लोग को भून कर इस इसमें हम लोग को डालना है उबला हुआ आलू। तो उबला हुआ आलू मैंने रखा था, इसको मैंने काट के डाल दिया है। आप चाहते तोड़ के भी डाल सकते हैं, लेकिन काट के डालने से वो मतलब अच्छा दिखता है।
तो इस तरह मैं फिर भी थोड़ा थोड़ा मैं तोड़ रही हूँ बीच बीच से। तो इसको इस तरह करके हम लोग को इसे भी थोड़ी देर भून लेना है। भूनने के बाद मैं पानी डाल रही हूँ करीब आधा कप। आधा कप पानी डाल के इसे अच्छा से मिक्स कर देंगे और इसे भी हम लोग को अभी ढक्कन लगा के पकाना है। तो जो भी आधा कप पानी मैंने लिया था सारे को डाल दिया है और हम haldi powder डाल देंगे। और haldi powder डाल के हम लोग को jeera powder डालना है। jeera powder मैंने डाल दिया है। अच्छा से हम लोग को मिक्स कर देना है और उसके बाद ढक्कन लगा के फिर से हम लोग को एक मिनट तक तो पका लेना है। जो भी मसाला है आलू के साथ अच्छा से पकेगा, भुनेगा। तो देखिए दो मिनट, एक मिनट के बाद हम लोग को यहाँ पे डाल देना है जो है ग्रेटर किया हुआ edili, तो उसको डाल दिया है मैंने। और इसमें हम लोग को डालना है थोड़ा सा जो है हम लोग को भून के रखा था mumfuli, तो इसे इस तरह ही हम लोग को डाल देना है, मिक्स नहीं करना है। इस तरह डालकर हम लोग को ढक्कन लगा के फिर से लो फ्लेम में हम लोग को थोड़ी देर के लिए ढक्कन लगा के पकाना है। तो आप लोग देख सकते हैं थोड़ी देर के बाद हम लोग का जो रेसिपी है और इसे अच्छा से मिक्स कर देंगे। आप लोग इस रेसिपी को क्या नाम देंगे, मैं तो उपमा ही बोलूँगी, तो उपमा ही है, मतलब ऐसे ही तो बनता है ना, तो बस उपमा ही है। तो इसे हम लोग को अच्छा से मिक्स कर दिया है। फिर हम लोग को लो फ्लेम में एक से डेढ़ मिनट तक तो इस तरह छोड़ देना है। तो देखिए हम लोग का डेढ़ मिनट के बाद इसे अच्छा से मिक्स कर देंगे और बस हो गया है हम लोग का ediliupama रेडी। तो अब खाने के लिए टाइम है, तो अब हम प्लेट में सर्व करेंगे। तो देखिए गाइस आप लोग को कैसे लगा मेरा रेसिपी, तो कमेंट करके बताना। पसंद आएगा तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर देना। तो इस रेसिपी को आप झटपट बन सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्टी है और इसे आप ज़रूर ट्राई करना। तो ठीक है, फिर मिलेंगे अगले रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।